Hello everyone, welcome to my channel ComScholar. इस लेक्चर वीडियो में आज हम देखेंगे कि I T R one that is I T R filing for the salaried income person कैसे फाइल करते हैं। देखिए, बहुत लोग जो हैं अपनी I T R filing खुद भी करते हैं, कुछ लोग जो है प्रोफेशन को हायर करते हैं, बट जो लोग खुद करते हैं उनको कई बार कुछ दिक्कत हो जाती है कि I T R filing कैसे करते हैं। देखिए, कुछ लोगों को समझ आ जाता है, बट फिर भी यहाँ पर मैं कुछ इन डेप्थ कुछ और बातें यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा जिससे आपकी गलती होने के चांसेस कम से कम हों। देखिए, जब भी आप कोई भी I T R file कर रहे हो तो पहले यह देखो कि आपको देखना चाहिए कि आपकी सोर्स ऑफ इनकम जो है कहाँ कहाँ से आपकी अराइज हो रही है। देखिए, अगर देखा जाए तो आपकी इनकम जो है ब्रॉडली आपकी कहाँ कहाँ से जनरेट हो सकती है। या तो आप Salaried Income Person हो और साइड बाय साइड आपका छोटा कोई बिजनेस हो, ठीक है। और देखिए, कोई अगर पर्सन अगर बिजनेस भी कर रहा है तो ऑब्वियसली वो सेविंग कर रहा होगा, या कहीं पर कोई पर्सन जो है उसको इन्वेस्ट भी कर रहा होगा, तो उसकी कोई इनकम कैपिटल गेन से भी अराइज होती है, या क्या कोई बाय वे ऑफ इंटरेस्ट भी आ सकती है। तो इस तरह से देखिए बहुत सारी इनकम हो सकती है। जैसे मान लीजिए किसी का घर है, दो घर हैं, एक घर पे वो कोई पर्सन जो है खुद रह रहा है, दूसरा घर उसने रेंट पे दे दिया, ठीक है, तो रेंट भी एक हाउस प्रॉपर्टी से इनकम अराइज हो रही है। तो वो पर्सन को जब भी कोई I T R file करेगा तो पहले उसको कोई देखना चाहिए कि उसकी इनकम कहाँ कहाँ से जनरेट हो रही है, उस, उसके बाद उसको डिसाइड करना है कि उसको कौन सा I T R का फाइल करना है। तो मेनली जो है यहाँ पर गवर्नमेंट ने चार आपके जो है टाइप के फॉर्म्स बना रखे हैं, I T R one, I T R two, I T R three and I T R four. आज हम जो बात कर रहे हैं वो बेसिकली सिर्फ और सिर्फ I T R one की बात कर रहे हैं, यानी कि जिनकी इन, इनकम जो है ब्रॉडली मेनली सैलरी से आती है और बाय वे ऑफ इंटरेस्ट, यानी कि income from other sources as well as जिसकी इनकम जो है हाउस प्रॉपर्टी से आती हो बाय वे ऑफ रेंट। अगर इन तीनों को ऐड करते हैं तो हम जो है, और जिसकी सालाना इनकम यानी कि एनुअल इनकम अगर 50 लाख क्रॉस नहीं होती तो फिर वो I T R one में जाता है, ठीक है। देखिए, आपको स्टार्टिंग में थोड़ा सा, अ, दिक्कत करेगा, बट बाय the time जैसे आप उसको खुद जब I T R file करोगे तो आपको ये भी ईजी लगेगा। But the thing is that you need to keep you many things in your mind, the small small things for what, for to minimize the chances of error. तो वो आपको बहुत ध्यान से देखना है। तो देखिए, आपको सिंपली क्या करना है, पहले आपको गूगल पे जाना है एंड टाइप करना है I T R login. यहाँ पर आपको फर्स्ट लॉगिन लगेगा, उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है एंड then यहाँ पर आपको अपना लॉगिन यानी कि लॉगिन यानी कि आपका पैन, पैन नंबर, यहाँ पर अपना पैन नंबर लिखिए, कंटिन्यू। इसके बाद अपना पासवर्ड लिखिए।
पासवर्ड लिखने के बाद यहाँ पर टिक कीजिए, please click confirm your secure access, continue. जब लॉगिन करेंगे तब आपको फर्स्ट जो है डैशबोर्ड आपको इस तरह नज़र आएगा, जहाँ पर आपको लिखा हुआ है जैसे वेलकम बैक एंड आपका नाम, आपका पैन नंबर, आपका Aadhaar number, phone number and email ID. यहाँ पर जो है मैंने इसको हाइड किया हुआ है because of some security reasons, but आपके में सारी डिटेल यहाँ पर शो करेगा। इसके बाद देखिए आपको ये करने के बाद आपको देखिए क्या करना है, आपको देखना अगर आप Salaried Income Person हो तो पहले आप अपना जो है फॉर्म 16 आप देखिए कि आपकी जो आपने एम्प्लॉयर के आपके एम्प्लॉयर ने आपकी इन्फॉर्मेशन क्या क्या शो कर रखी है। आपको हमेशा जो I T R file करनी है आपको फाइल करनी है अकॉर्डिंगली फॉर्म 16 पार्ट बी के अकॉर्डिंग। तो ये पार्ट बी है, ये सभी का सबका फॉर्मेट सेम होता है। तो देखिए जैसे इस पर्सन की जो सैलरी है वो देखिए कितनी है, ग्रोस सैलरी है, salary as per provision section 17(1 that is eleven lakh forty eight thousand five hundred twenty seven. इसके बाद इस पर्सन को किसी भी तरह के कोई बेनिफिट नहीं मिल रहे अदर देन सैलरी। टोटल ये हो गया सैलरी। इसके बाद एम्प्लॉय ने जो है कुछ एच आर यानी कि हाउस रेंट पे कर रहा है तो उसने अमाउंट उसने ये क्लेम करा। इसके बाद जो है गवर्नमेंट जो है सबको जो है एक स्टैंडर्ड डिडक्शन देती है that is of rupees fifty thousand, ठीक है, ये सबको मिलता है। देन तो नेट सैलरी कितनी होगी, that is ten lakh eighty eight thousand nine hundred and thirty. इसके बाद इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी से कोई इनकम नहीं है, income from other other sources से भी कोई नहीं है, यानी कि जिससे टी डी एस कटाऊँ वो भी कोई अमाउंट नहीं है। तो टोटल जो अमाउंट हो गया that is ten lakh eighty thousand nine thirty. इसके बाद इस एम्प्लॉय ने कुछ जो है डिडक्शन ली है अंडर सेक्शन जो चैप्टर सिक्स ए है उसके अकॉर्डिंग। तो एट्टी सी में जो है देखिए पूरा का पूरा कितना हो गया, ये अमाउंट पूरा का पूरा वो क्लेम कर रहा है, ठीक है। दैट इज ये वन लाख पूरा पूरा जो है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड उसको मिल जाएगा। इसके बाद हेल्थ इंश्योरेंस से वो ले रहा है, यानी कि कुछ हेल्थ इंश्योरेंस मेडिक्लेम में रखा हो तो वो कितना पे कर रहा है एनुअली, that is eight thousand two hundred forty seven. तो ये उसको as per section eighty D उसको अमाउंट मिल जाएगा। टोटल जो है नेट इनकम जो वो कितनी है, that is eleven lakh forty two thousand, sorry eleven lakh forty two, sorry ये एग्रीगेट ये टैक्सेबल इनकम है, सॉरी ये, ये जो taxable income that is nine lakh seventy four thousand seven hundred twenty one. देखिए टैक्सेबल इनकम का मतलब क्या होता है, वो इनकम जिस पे अब टैक्स कैलकुलेट होगा, ठीक है। तो देखिए टैक्स इस अमाउंट पे वो कितना बना, this much amount as per slab rate. तो आपको स्लैब रेट अच्छे से याद होना चाहिए।
इसके बाद health and education that is four lakh किस पे है वो, इस पे है, four four percent of this amount health and education cess. Total tax payable by the employee that is one lakh eleven thousand seven forty two, यानी कि ये लाइबिलिटी है एम्प्लॉय के ऊपर कि वो अपना टैक्स इतना अमाउंट जो है गवर्नमेंट को पे करे, तो उसको जो है इतना अमाउंट उसको पे करना है, राइट। तो ये देखिए है फॉर्म सिक्सटीन। देखिए फॉर्म सिक्सटीन से हमें एक ब्रीफ आइडिया मिल जाता है कि हमारी इनकम जो है कहाँ कहाँ से जनरेट हो रही है, जन जनरेट हो रही है। और देखिए अगर आपने अपने एम्प्लॉयर को फुल इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी, चाहे वो किसी भी पर्सपेक्टिव से रिलेटेड हो, चाहे वो टैक्स सेविंग से रिलेटेड हो, चाहे वो कोई पे जो एक्सपेंसेस है जैसे हाउस रेंट हो गया, मेडिक्लेम हो गया, ठीक है, या और कोई एक्सपेंडिचर जो आपने किया हो और आप उसका क्लेम करना चाह रहे हो, तो आपने उसको नहीं दिया, बट आपके पास अगर आपके पास उसकी वैलिड अगर एविडेंस है तो आप उसको क्लेम कर सकते हो। बट I suggest अगर आपके पास क्लेम नहीं है, यानी कि आपको उसको प्रूव करो, तो अगर मान लीजिए इन फ्यूचर अगर इनकम टैक्स और से अगर आपके पास कोई अगर आपसे कोई क्वेश्चन अराइज कर सकता है, तो अगर आपके पास वैलिड प्रूफ नहीं है, ठीक है, so that would be really problem for you. So it's हमेशा याद रखिए, जो अगर आपके पास कोई वैलिड प्रूफ है तो ही आप अपनी जो इन्फॉर्मेशन वहाँ पर प्रोवाइड करें, अदरवाइज उसको इग्नोर करें। तो चलिए फॉर्म सिक्सटीन से हमें काफ़ी आइडिया मिल गया। अब देखिए अगर हम आए वापस अपने पोर्टल पे, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सेकंड स्टेप क्या करना है आपको, just simply go to e file and this is the first part that is income tax return, and then simply go to view form twenty seventy six A S. आपको ये फॉर्म बेसिकली करने की किस लिए होता है, ये बेसिकली इसके लिए होता है कि आपके जो अमाउंट जो फॉर्म सिक्सटीन बी में मैच कर रहा है, क्या वही अमाउंट यहाँ पर इनकम टैक्स के पोर्टल में भी वही है, तो ये क्रॉस चेक करने के लिए होता है। जैसे देखिए assessment year twenty two twenty three, view as H T M L and then simply click on view और डाउनलोड। अब देखिए यहाँ पर आपका अमाउंट आ गया, टोटल अमाउंट क्रेडिट कितना गया, eleven lakh forty eight thousand five twenty seven. देखिए यहाँ पर भी यही अमाउंट था, eleven lakh forty eight thousand five twenty seven, ये ग्रोस अमाउंट है। नेट टैक्स आपके जो एम्प्लॉयर ने कितना डिडक्ट कर लिया, वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड पूरा पूरा जो है वो डिडक्ट हो गया है। अब यहाँ पर देखिए इसके लिए क्या करा मैंने आपको सिंप्लीफाइड करने के लिए एक Excel Sheet है जहाँ पर आप अपना advance में टैक्स कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ग्रोस सैलरी कितनी है, that is eleven lakh sorry Eleven lakh forty eight thousand five twenty seven. अब एच आर ए देखिए कितना क्लेम कर रहा था वो पर्सन, हम फॉर्म सिक्सटीन में इजीली देख सकते हैं यहाँ पर, that is nine five nine seven. ये Excel Sheet आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, आपको कुछ नहीं करना, बस फिगर्स डालनी है। Nine five two seven, gratuity कोई अमाउंट नहीं है। इसके बाद ट्रांसपोर्ट अलाउंस कुछ नहीं है, डिडक्शन मिलेगा stand deduction that is straight away fifty thousand. तो नेट सैलरी जो है वो कितनी, ten lakh eighteen thousand. Income from house property से कोई इनकम अराइज नहीं हो रही, बिजनेस इनकम कोई है नहीं। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में देखिए, या तो आपका सेविंग अकाउंट में जो इंटरेस्ट है वो आ सकता है, या फिर पोस्ट ऑफिस से। अब मान लीजिए मेरे पास कोई इसका कोई डेटा है, तो इस पर्सन को जो है ऑन एंड अराउंड जो है फोर फाइव सिक्स सेवन ये अमाउंट जो सेविंग बैंक अकाउंट से मिल रहा है, यानी कि इस और कोई नहीं आ रही। अगर आती तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज आ रही है by way of interest, that is four thousand five hundred sixty seven. इसके बाद एट्टी सी में आपने देखा था ये पर्सन जो पूरा का पूरा क्लेम कर रहा है, आप देख सकते हैं ये पूरा ही क्लेम कर रहा है, उसको इससे ज़्यादा मिल नहीं सकता। सो यहाँ पर मैं एट्टी सी में ये पूरा अमाउंट लिख that is one lakh fifty thousand, ठीक है। इसके बाद अब एटी डी में ये पर्सन जो है मेडिक्लेम भी पे कर रहा है, एटी डी में आप देख सकते हो that is eight two four seven, eight two four seven ये हो गया। देखिए टी टी ए में सेक्शन कौन सा आता है, अगर मान लीजिए आप जो है सीनियर सिटीजन नहीं हो, ठीक है, और अगर, अगर आपका इंटरेस्ट पूरे साल में सेविंग बैंक से इंटरेस्ट अगर टेन थाउजेंड से एक्सीड नहीं कर रहा, तो यहाँ पर आप एटी टी टी ए में अप टू टेन थाउजेंड तक आप उसकी एग्जेम्पशन ले सकते हो। तो देखो ये पर्सन कितना मिल रहा है इसको, four five six seven, so ten thousand cross नहीं कर रहा तो उसको पूरा का पूरा ये डिडक्शन मिल जाएगी, that is four five six seven. लेकिन अगर मान लीजिए ये अमाउंट फोर्टीन थाउजेंड होता तो मैक्सिमम टी टी ए में कितना मिलेगा, टेन थाउजेंड, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। सीनियर सिटीजन के लिए यही जो अमाउंट है वो फिफ्टी थाउजेंड है, but for non senior citizen उनके लिए लिमिट कितनी है, टेन थाउजेंड। और कोई डिडक्शन नहीं है। तो देखिए नेट अब इनकम कितनी होगी, that is taxable amount कितना हो, कितना हो गया, nine lakh thirty thousand seven hundred and fifty three. तो देखिए उसके अकॉर्डिंग जो टैक्स बन रहा है वो कितना बन रहा है इसका, one lakh two thousand five hundred and ninety six. और देखिए टी डी एस को कितना करता है, देखिए टी डी एस अभी हमने देखा twenty six E S form में, that is one lakh twelve thousand. तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं one lakh twelve thousand. So देखिए अगर ये पॉजिटिव आ रहा है so that means this much amount of refund you will get back from the income tax. But अगर ये नेगेटिव आ रहा है that means the additional amount that you need to pay to the income tax officers. ठीक है, सो इस तरीके से आप advance में पे कर सकते हो। इसको आप इग्नोर करना क्योंकि ये सीनियर सिटीजन के लिए है, ये आप इग्नोर करना। आपको जब मैं शीट प्रोवाइड करूँगा तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना। जैसे देखिए अभी मैंने अपनी, अ, इस पर्सन की जो है फिगर्स यहाँ पर और डाली है एंड ऑटोमेटिकली जो यहाँ पर इसका टैक्स जो है कैलकुलेट हो गया। इसी तरह आपको भी करना है। ये आपको स्लैब रेट अगर आपको याद नहीं है तो आप बस यहाँ पर सिंपली आप अपना फिगर्स डालिए और आपका एक रफली आपको पता चलेगा कि आपका अमाउंट जो है कितना रिफंड आएगा और कितना आपको अगर एडिशनल पे करना तो कितना पे करना है, राइट। चलिए इसके बाद देखिए क्या करना है, आपने फॉर्म 16 देख लिया, ट्वेंटी सिक्स ए एस देख लिया। इसके बाद आपको क्या करना है, अब आप सर्विसेज में जाइए। सर्विसेज में यहाँ पर देखिए अब एक नया, आ, एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, that is annual information system. ये क्या होती है बेसिकली, ये वो इस इन्फॉर्मेशन होती है जो कई बार जो है, आ, टैक्स पे जो होता है वो अपनी इन्फॉर्मेशन अगर प्रोवाइड नहीं करता तो वो यहाँ पर आपको सारा है। यानी कि अगर मान लीजिए अगर आपने शेयर्स लिए हैं, म्यूचुअल फंड लिए हैं या उनको सेल भी करा है तो भी यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। इवन मान लीजिए अगर आपको बैंक, स्टेट बैंक से आपको इतना अच्छा अमाउंट मिला है by way of interest, but आप आपके कहीं और रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा, जैसे फॉर्म सिक्सटीन में रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा, ठीक है, एंड ट्वेंटी सिक्स ए एस में भी शो नहीं कर रहा, बट यहाँ पर शो करेगा। बट अभी यहाँ पर देखिए ये इस पर्सन का अगर आप देखिए तो देखिए लिखा आ रहा है कि इस पर्सन की जो सिर्फ और सिर्फ सैलरी से इंक्लूड आ रही है, और देखिए ये अमाउंट है, देखिए पूरा मैच हो रहा है eleven lakh forty eight thousand five twenty seven. तो इसका मतलब इस पर्सन की जो इनकम है वो सिर्फ यहीं से आ रही है और किसी सोर्स से नहीं आ रही, ठीक है। तो that means this person basically, basically go for the I T R one, ठीक है। तो ये Salaried Income Person है। चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं, गो टू ई फाइल। चलिए आइए अब देखते हैं इसको हम आई टी आर फाइल कैसे करना है। ई फाइल में जाइए, file income tax return, select current year, online mode, continue and start new filing. Click on individual and continue. Select करना है आपको ITR-1 क्योंकि सिर्फ और सिर्फ सैलरी से आ रही है और कोई सिर्फ किसी भी सोर्स से आपकी इनकम जनरेट नहीं है। तो simply click on ITR-1, proceed with ITR-1। Let's get started. हम आई टी आर फाइल क्यों कर रहे हैं? Because इस पर्सन के टैक्सेबल इनकम जो है बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से क्रॉस कर गया है। So simply click on this option and continue.
देखिए क्या लिखा है, we have pre filled your return based on information available with the income tax department, please confirm that the details in each section are correct to proceed. देखिए अगर आप समझ रहे हैं कि ऐसी कोई इन, इनकम है जो आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को नहीं शो करना चाह रहे, बट अगर आपने याद रखना, अगर आपकी ऐसी कोई ट्रांजेक्शन है जो आपके बैंक के थ्रू हुई है और आप फिर भी नहीं दिखा रहे तो वो गलत है, ठीक है। सो इट्स बेटर कि अगर आपकी ऐसी कोई ट्रांजेक्शन हुई है, सेल परचेज़ की कुछ भी ऐसी हुई है, कोई बहुत बड़ा अमाउंट अगर आपके बैंक में आए हैं तो आप उसको सिंपली जो है किसी भी सोर्स से आप उसको दिखा सकते हो, ठीक है। प्रॉपर अगर सही तरीके से दिखाओ तो वो ज़्यादा बेटर है, बिकॉज अदरवाइज़ मान लीजिए आपने I T R file कर दी, आपने कुछ नहीं दिखाया, बट बाद में कुछ आपकी हो सकता है स्क्रूटनी आ सकती है। और मैं आपको बता दूँ, अगर मान लीजिए एक बार अगर आपकी स्क्रूटनी आ जाती है आपके पैन के अकॉर्डिंग, तो आप ज़िंदगी भर जो है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के नज़रों में रहते हो। सो इससे अच्छा है कि आप अपनी जो डिटेल्स है वो आप ट्रूली एंड ऑनेस्टली जो भी इंफॉर्मेशन है वो आप अच्छे से प्रोवाइड करो। Now click on okay. देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, वन बाय वन सेक्शन बनाए हुए हैं, आपको इन पे simply one by one click करना है एंड अपनी इन्फॉर्मेशन चेक करनी है कि अगर कोई प्री फिल्ड है क्या वो सही है या नहीं है, और जो डिटेल नहीं है उसको फिलअप करना है। तो देखिए पहले जाते हैं हम पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे, तो ये पर्सन की जो है पर्सनल डिटेल है। सेंट्रल गवर्नमेंट है, आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं कि आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, पब्लिक सेक्टर हो, पेंशनर हो या पब्लिक सेक्टर यूनिट से हो, ठीक है, तो आप यहाँ पर शो कर सकते हो। इसके बाद बोल रहे हैं कि फाइलिंग सेक्शन, यानी कि आप I T R का फाइल कर रहे हो, तो यहाँ पर देखिए आज का डेट है दैट इज़ थर्टीन जुलाई, तो यहाँ पर देखिए दैट मीन्स ये और लास्ट डेट क्या होती है that is thirty first July of every year. So that means हम तो देखिए इसकी जो रिटर्न है वो हम ड्यू डेट से पहले कर रहे हैं, तो वो कौन सा सेक्शन होगा थर्टी नाइन वन। अगर मान लीजिए लेट हो गए तो कहाँ जाना पड़ेगा आपको one thirty nine sub section four की तरफ। अगर मान लीजिए किसी साल के अगर आप रिटर्न आप रिवाइज करना चाह रहे हो, ठीक है, तो फिर आपको वन थर्टी नाइन फाइव के अकॉर्डिंग करना पड़ेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए लेट आपका बहुत ज़्यादा डिले हो गया तो फिर आपको जाना पड़ेगा section one one nine sub section two B की तरफ, राइट। इसके बाद आपको देखिए लिखा हुआ है कि आपसे पूछ रहे हैं कि are you opting for new tax regime और नॉट. देखिए इसमें मैंने एक बहुत बड़ा लेक्चर वीडियो बना हुआ है, तो मैं यहाँ पर मैं इसको अपने सजेशन बॉक्स में दे दूँगा और इससे आपको आइडिया रहेगा कि आपको न्यू टैक्स रिजाइम की तरफ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए।
तो अभी के लिए यहाँ पर मैंने नो कर दिया है। इसके बाद आपको देखना है कि आपके, क्या आपने जो अपनी बैंक डिटेल्स जितने भी आपके बैंक हैं, क्या आपने वो सारी बैंक डिटेल यहाँ पर दी हुई या नहीं दी हुई। अगर नहीं दी हुई तो बस सिंपली यहाँ पर क्लिक कीजिए ऐड अनदर और अपने बैंक की डिटेल आप प्रोवाइड कर सकते हो। इसके बाद अगर मान लीजिए अगर आपको लगता है कि आपका अमाउंट जो रिफंड आ रहा है, जैसे देखिए अगर आप देख सकते हो कि इस पर्सन का ये अमाउंट रिफंड आ, आ सकता है, तो वो कौन से बैंक अकाउंट में जाएगा, तो वो उस पर क्या करना आपको सिलेक्ट करना है, यानी इसको, इसको इनेबल करना होगा कि आपको इस पर्टिकुलर बैंक में आपको रिफंड चाहिए। That's it. Now click on confirm. तो आप देख सकते हो, देखो यहाँ पर आप इस सेक्शन में यहाँ पर कंफर्म लिखा हो गया ग्रीन मार्क से। ऐसे आपको वन बाय वन हर सेक्शन में आना है और आपको अपनी डिटेल डिटेल प्रोवाइड करनी है। अब जाते हैं हम ग्रोस टोटल इनकम की तरफ। तो देखिए इस पर्सन की जो इनकम देखिए कहाँ कहाँ से आ रही है, सैलरी से आ रही है। तो इस पर्सन को देखिए कुछ नहीं मिल रहा, ये भी नहीं मिल रहा। अभी हमने सेक्शन फॉर्म सिक्सटीन देखा, देखिए प्री फिल डेटा देखिए नाइन फाइव नाइन सेवन, देखिए नाइन फाइव नाइन, क्या हम चेक कर सकते हैं क्या ये करेक्ट है या नहीं है। देखिए H R A nine five nine seven, तो that mean pre filled है, तो ये इसका मतलब ये अमाउंट बिल्कुल सही है। आप पूछते हैं कि do you agree with this information, yes. अगर आप अग्री नहीं हो तो नो कर सकते हो और आप उसके बाद आप अमाउंट इसको एडिट कर सकते हो। बट याद रखना आप अपना जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हो वो ट्रू फैक्ट्स हो तभी आप देना। Then L T A नहीं मिल रहा और कोई उसको एग्जाम्पशन नहीं मिल रही, तो simply click on no, no कीजिएगा and then click on continue. तो देखिए सैलरी से इनकम चार्जेबल कितने, ten lakh eighty thousand nine thirty. House property से कोई इनकम नहीं है तो यहाँ पे इसको हम इसको टच नहीं करेंगे। इसके बाद इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज से ये दिखा रहे देखो प्री फील्ड में कि लास्ट ईयर इस पर्सन को जो रिफंड मिला था थ्री फिफ्टी का, तो यहाँ पर देखिए रिफ्लेक्ट हो रहा है। मैंने कहा था ना आपको, अब आपको इन्फॉर्मेशन आप हाइड नहीं कर सकते, बट इनकेस अगर लग रहा है कि ऐसी इन्फॉर्मेशन है या कोई ऐसी ट्रांजेक्शन है जो नहीं है तो आप उसको यहाँ पर बता सकते हो। अब देखिए इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज से क्या और कोई इनकम यहाँ पर अराइज हो रही है। देखिए जैसे मैंने यहाँ पर Excel Sheet भरा था कि इस इनकम इस पर्सन की जो है interest on saving bank account जो है एनुअली इतना मिल रहा है, तो वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा, तो आप यहाँ पर दिखा सकते हो। तो simply click on add another and अब देखिए पहला ऑप्शन है that is do you have interest income from saving bank account, yes. And यहाँ पर आप अमाउंट फिल कर सकते हो four five six seven, that's it. और कोई इनकम नहीं आ रही है तो हम कुछ नहीं करेंगे, then simple click on continue, that's it.
बस अब आपकी टोटल इनकम होगी। एग्जाम्प्ट इनकम अगर आपकी कोई मिल रही है, जैसे in relation to agriculture income, अगर आपकी एग्रीकल्चर इनकम फाइव थाउजेंड से कम है तो आप यहाँ पर शो कर सकते हो। या कुछ और एग्जाम्पशन जैसे मान लीजिए किसी को डिसेबिलिटी को मिल रही हो, ठीक है, या कोई पेंशनर हो जो गवर्नमेंट से मिल रही हो, तो वो इनकम एग्जाम्प्ट होती है, तो यहाँ पर आप शो कर सकते हो, इस पर कोई टैक्स नहीं होगा आपका। Then click on confirm. तो देखिए दो सेक्शन आपके कंफर्म हो चुके हैं। इसके बाद है टोटल डिडक्शन, डोनेशन नहीं है, साइंटिफिक रिसर्च नहीं है, एट्टी जी में नहीं है, हाँ हम इस अमाउंट से अग्रीड हैं तो येस है, इससे कोई डिडक्शन नहीं मिल रही है। एट्टी डी में मिल रही है, येस करेंगे इसको। एट्टी ई में कोई नहीं है, that is related to the loan. अगर आपने किसी हायर एजुकेशन लोन लिया है और अगर आप उस पर कोई भी इंटरेस्ट पे कर रहे हो, प्रिंसिपल में नहीं इंटरेस्ट पे कर रहे हो, तो उसका आप यहाँ पर एग्जाम्पशन ले सकते हो। T T A that is related to the saving bank interest, तो वो क्लेम करना चाह रहे हो उस पर हमने येस कर दिया। एंड और कोई फर्दर डिडक्शन नहीं है तो simply click on no and then continue. तो यहाँ पर देखिए एट्टी सी में इतना अमाउंट डिडक्शन मिल जाएगा। इसके बाद एट्टी डी में यहाँ पर आप इसको एडिट करके आप अमाउंट लिख सकते हो कि मेडिक्लेम आप कितना पे कर रहे हो। देखिए जब आप मेडिकल करते हो इन्फॉर्मेशन आप देखिए ठीक से प्रोवाइड करना। देखिए पहला पार्ट पूछ रहे कि whether you or any of your family member excluding parents is a senior citizen or not. देखिए क्या मतलब हुआ, जैसे मान लीजिए अगर आप मैरिड हो तो that means आप एस एस सी यानी कि जो टैक्स पेयर आप, आपके, आ, आपके जो चिल्ड्रन हैं वो प्लस आपके स्पाउस, ठीक है, तो ये आपकी फैमिली में काउंट हो जाएगा, तो ये उनके लिए सेक्शन है। तो अगर सीनियर सिटीजन है तो उसको आप येस कर सकते हो, अदरवाइज नो। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको देखना है कि सेल्फ एंड फैमिली के लिए अगर आप कोई मेडिक्लेम पे कर रहे हैं तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो फॉर्म सिक्सटीन में यहाँ पर देखिए इन्फॉर्मेशन है, that is eight two four seven, eight two four seven, तो आप यहाँ पर लिख सकते हो एट टू फोर सेवन। वैसे तो प्रीफिल्ड आना चाहिए था बट नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर हम लिख देंगे। इसके बाद और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। अब सेकंड आपका कि पेरेंट्स के लिए, ऊपर था आपके लिए और आपकी फैमिली यानी कि आपके स्पाउस एंड चिल्ड्रन, बट अगर आप अपने पेरेंट्स के साथ पेरेंट्स के साथ रह रहे हैं और आप अपने पेरेंट्स का मेडिक्लेम पे कर रहे हो तो उसका भी आप यहाँ पर डिडक्शन ले सकते हो अंडर सेक्शन एट्टी डी। फिर पूछ रहे कि क्या आपके पेरेंट्स सीनियर सिटीजन हैं या नहीं है, तो आप उसको आप कर सकते हो। तो देखिए अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो आपको इसकी लिमिट ज़्यादा मिल जाती है एग्जेम्पशन की, डिडक्शन की, ठीक है, तो वहाँ पर आप कर सकते हो।
इसके बाद just simply click on save. अब देखिए आपका एट्टी सी हो गया, एट्टी डी हो गया। एट्टी टी टी ए में आपको देखिए यहाँ पर करना है तो एट्टी टी टी ए में जाना है और यहाँ पर आप अमाउंट लिख सकते हो that is four five six seven, यानी कि बैंक में आपको क्वार्टरली कितना एनुअली बेस पे, यानी कि मिलता है आपको क्वार्टरली बेस पे, बट एनुअली आपको कितना मिला वो आप अमाउंट लिख सकते हो। फिर पूछना कि वार्निंग दे रहा है आपको कि deduction under section T T A is more than deduction that is provided by the employer. आप देख सकते हो कि एम्प्लॉयर ने कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी कि क्या इसको टी टी ए से कोई अमाउंट उसको डिडक्शन ले रहे हैं नहीं ले रहे हैं, कि जीरो दिखा रहे हैं, बट हो सकता है नहीं दी, आपने नहीं दी या किसी भी तरीके से तो कि एम्प्लॉयर वैसे माँगता नहीं है। सो आप यहाँ पर आप क्लेम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, just simply go to add. देखिए ऐड करने के बाद देखिए यहाँ पर आपके सारे डिटेल आ गई कि आप कौन कौन से डिडक्शन ले रहे हो और कोई डिडक्शन नहीं ले, just simply click on confirm. तो देखिए आपके काफ़ी सारे हेड्स देखिए कंफर्म हो चुके हैं। अब देखना कि क्या आपने जो का जो टैक्स जो टोटल डिडक्ट हुआ है टीडीएस, देखिए कितना मैच हुआ था, कितना डिडक्ट हुआ था, that is one lakh twelve thousand. तो यहाँ पर देख सकते हो देखिए वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड बिल्कुल ठीक है, और कोई टीडीएस नहीं कटा। सो क्लिक ऑन कंफर्म। इसके बाद क्या आपकी टोटल Tax liability कितनी बन रही है वो यहाँ शो करेगा। तो देखिए ग्रॉस टोटल इनकम ये बनती है, टोटल डिडक्शन आपने ये क्लेम कर रहे हो तो टैक्सेबल इनकम को ये बनती है, और इस इनकम पे जब टैक्स कैलकुलेट करा और ऑटोमेटिक कर लिया, कितना है one lakh seven thousand five hundred fourteen. इस पर हायर एजुकेशन ऐड करा तो टोटल टैक्स से कितना बन गया आपका ये। इसके बाद यस ये आप आपका टोटल Tax liability ये बनती है, तो इसको आप कंफर्म कर सकते हो। कंफर्म करने के बाद प्रोसीड कीजिए। अभी आपको दिखा कि आपका अमाउंट है कितना अमाउंट रिफंडेबल होगा और कितना अमाउंट आपका जो है डिडक्टेबल होगा। तो अमाउंट ऑफ रिफंड कितना बना, that is one hundred and ninety. ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं एक बार कि क्या इन्फॉर्मेशन सब सही है या नहीं है। टोटल Tax liability अगर आप चेक कर लेते हैं, Yes, this is correct. हाँ जी, तो देखिए अब यहाँ पर देखिए रिफंड अमाउंट देखिए कितना आ रहा है, that is nine thousand three fifty. Actually कुछ डेटा में मिस्टेक हो गया था। अमाउंट जो डिडक्शन में वो आना था वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, जो एट्टी सी में था वन फिफ्टी आना था instead of one, one lakh five thousand. तो जब मैंने क्रॉस चेक किया तो उसके बाद मुझे मिला कि अमाउंट जो डिडक्शन यहाँ पर कम था, इसकी वजह से वो रिफंड जो है वो बहुत कम दिखा रहा था। तो देखिए अब आप देख सकते हो, देखिए अब रिफंड अमाउंट कितना आ रहा है, that is nine thousand three hundred fifty. तो देखिए यहाँ पर हमने जो कैलकुलेट किया that is nine hundred, nine thousand four hundred. Fifty rupees का डिफरेंस इसलिए आ रहा है क्योंकि इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में यहाँ पर जो अमाउंट है वो साथ में इनको माइनस करता था जो कि रिफंड आया था पिछले साल का साढ़े तीन सौ रुपये का, तो वो भी अमाउंट जो है यहाँ से माइनस हो गया था, तो इसलिए यहाँ पर कुछ थोड़ा डिफरेंस आ गया था, तो इस यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड का डिफरेंस आ रहा है। बाकी मोर और लेस बाकी सब कुछ सेम है। तो बस सिंपली आप क्लिक करो प्रीव्यू रिटर्न, क्लिक ऑन, इस यहाँ पर क्लिक कीजिए एंड प्रोसीड टू प्रीव्यू। तो देखिए ये सब आपकी डिटेल है, यहाँ पर चेक कर सकते हैं। एंड, uh, बस सिंपल यहाँ पर लास्ट में क्लिक करना है आपको प्रोसीड टू वैलिडेशन। एक एरर शो कर रहा है यहाँ पर, क्या पूछ रहा है कि आपने टाउन सिटी नहीं डाली, तो क्या करना है, बस यहाँ पर इसको क्लिक कीजिए, जो भी आ रहा है उसको क्लिक कीजिए और अपना जो यहाँ पर इंफॉर्मेशन दे सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पर ठीक है, टाउन सिटी पूछ रहा है कि टाउन सिटी डालिए, तो यहाँ पर देखिए डाल कर सकते हैं यहाँ पर हम। इसको क्लिक करने के बाद आपको वही इसको कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद इसको प्रोसीड करना है। देखिए आपको रिफंड आ रहा है nine thousand three fifty. Preview return, proceed to preview.
लास्ट में आने के बाद प्रोसीड टू वैलिडेशन। अब देखिए यहाँ पर लिखा रहा है no error was found, proceed to verification. अब आपके पास जो आधार नंबर जो आपने दे रखा है उसको आप बस सिंपली ई वेरीफाई क्लिक करके इसको कंटिन्यू कीजिए। पहला ऑप्शन मिलेगा that I would like to verify using O T P on mobile number with Aadhaar. इस पर टिक करने के बाद आपको लास्ट में आना है एंड कंटिन्यू कीजिए। I agree and जैसे इस पर क्लिक करेगा आप जनरेट ओ टी पी, तो आपके मोबाइल पे ओ टी पी आ जाएगा। ओ टी पी डालने के बाद इसको आप कंफर्म कीजिएगा, तब आपकी जे डिटेल यहाँ पर आपकी आई टी आर जो है सबमिट हो जाएगी। सबमिट होने के बाद आपके पास जो है तभी की तभी आपके पास जो है मेल ईमेल आ जाएगा। ईमेल में आप चेक कर सकते हो कि आपने आई टी आर में क्या क्या डिटेल शो कर रही है और उसको आप फर्दर फ्यूचर के लिए जब आप नेक्स्ट I T R file करोगे तो उसके लिए आप एक आई टी आर निकाल आप उसको सेव कर सकते हो, right. So this is the basics that is how to file ITR-1 and ये सिंपली किसके लिए, that is for the salaried income person. आगे मैं और लेक्चर वीडियो अपलोड करूँगा that is for I T R 2, I T R 3 and I T R 4। यानी कि अगर मान लीजिए कोई बिजनेस इनकम, इनकम है तो कैसे करना है, या मान लीजिए कोई Salaried Income Person है जिसकी, अ, जो म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं या जो शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं तो वो कैसी इन्फॉर्मेशन क्या प्रोवाइड करें, तो उसके लिए आगे फर्दर वीडियो हम अपलोड करेंगे, right. So I hope you have understood very well. Please like, share and subscribe my channel. Thank you.